जय अघोर हाड़ू। मेरे जितने भी साधक साधिकाएं हैं उन सबको मेरी तरफ से प्रणाम स्वीकारो। मैं साईदास फिर से आप सबके सामने हाजिर हुआ हूँ एक नया जानकारी के साथ। तो आज बात करते हैं, काफ़ी समय से जो भाई लोग ने मुझे बोल रहे थे कि गुरुजी apsara sadhna दीजिए, अप्सरा के बारे में कुछ बताइए, कुछ जानकारी दीजिए अप्सरा के बारे में, अप्सरा के बारे में कुछ ज्ञान दीजिए हमें, हमें apsara sadhna करने के काफ़ी इच्छुक है। तो उन भाइयों के लिए मैं आज लेके आया हूँ सबसे शीघ्र सिद्ध होने वाली और सबसे बेहतरीन, मतलब बेहतरीन और बेहतरीन अनुभव प्रदान करने वाली और आपको सारा सुख देने वाली सुगंध मोदिनी apsara sadhna आज मैं आप सबको देने वाला हूँ। तो ये साधना ज़्यादा दिन का है नहीं, सिर्फ 3 दिन का है, सिर्फ और सिर्फ 3 दिन का है। आगे इसका मैं विधि विधान बताऊँ। कुछ बात अब सबसे मैं कहना चाहूँगा, हमारी चैनल की तौर ओर से, मतलब हमारी जो चैनल है परीक्षित मंत्र साधना एवं टोने टोटके, ये चैनल से आपको शिव जी का या फिर माता काली का या फिर गणपति जी का साधनाएं मुफ्त में करवाया जाएगा। इसके साधना के कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा, 1 रुपये भी नहीं लिया जाएगा। मंत्र जागृत और विधि विधान आप सबको मुफ्त दिया जाएगा। बाकी माला यंत्र वगैरह जो भी लगेगा वो आप अपने बाजार से खरीद के उसको प्राण प्रतिष्ठा या संस्कार करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइडेंस और जो है विधि विधान हमारी तरफ से मुफ्त दिया जाएगा, सिर्फ 3 देवी देवता के, एक तो शिव जी के, दूसरे माता काली के, तीसरे जो गणपति जी का। हमारे चैनल की तौर से ये फ्री में दिया जाएगा। ये साधना है, जिसको भी करने का इच्छुक है वो हमें बता सकता है, हमें दिया जाएगा। शिव जी की कई सारी साधना है, शिव साधना चाहे शिव जी का अग्रेश्वर रूप का साधना या फिर अर्धनारीश्वर का साधना या फिर माँ काली का साबर मंत्र साधना या माँ काली का विभिन्न रूप का साधना है। माँ काली का 8 रूप है, आठों रूप में से कोई भी एक रूप की आपको साधना करना चाहे, चाहे वो शमशान काली हो, चाहे वो भद्रकाली हो, चाहे किसी और काली का भी साधना करना चाहे तो आपको दिया जाएगा, वो मुफ्त रहेगा। मंत्र जागृत वगैरह हमारी तरफ से मुफ्त करवा दिया जाएगा। लेकिन माला यंत्र वगैरह आप बाजार से खरीद के उसको प्राण प्रतिष्ठा या संस्कारित करके, यंत्र हो तो प्राण प्रतिष्ठा कीजिएगा, अगर माला हो तो उसको संस्कारित कीजिए करके आप इस्तेमाल कीजिएगा। हाँ, अब आते हैं बातों पे। एक भाइयों ने कहा कि गुरुजी हमें कुछ चमत्कार बताइए जो एक रात में चमत्कार हो जाए। मैंने कहा एक रात चमत्कार होने से पहले आप एक सिद्ध गुरु से गुरु दीक्षा लो और पहले तंत्र के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी ले लो, चमत्कार बाद में देखना। फिर उन भाई साहब का सवाल का हालचाल ही बदल गया, मतलब जो हुलिया है सवाल का वो बदल गया। उसने ये सवाल किया, क्या गुरुजी भगवान है क्या? मुझे पूछा। मैंने कहा हाँ भाई है। तो उन्होंने मुझे दूसरा सवाल किया, क्या आप उन्हें देखे? मैंने कहा देखिए, मैंने सारे जो तैंतीस करोड़ देवी देवता है हिंदू सनातन धर्म में सबको तो नहीं देखा, लेकिन जो मेरे इष्ट देव है और मेरे कुछ देवी देवता है जिनकी मैं आराधना करता हूँ, उनके दर्शन में चाहे सपने में करूँ या सामने करूँ, लेकिन किया हूँ। तो उन्होंने कहा मुझे कि अब झूठ बोल रहे हो। मैंने कहा अच्छा। तो उन्होंने मुझे दूसरा तीसरा सवाल किया कि क्या गुरुजी आप मुझे उन्हें दिखा सकते हैं? तो मैंने कहा मैं उनको उनको एक मदद मांग सकता हूँ कि आप देवी देवता को बोल सकता हूँ कि आप उन्हें दर्शन दें। ये नहीं बोल सकता हूँ कि उनके ऊपर या फिर दबाव नहीं डाल सकता हूँ कि आप जोर जबरदस्ती जाके उनको दर्शन दें। मैं ये तो नहीं बोल सकता हूँ ना उन साधकों की जो वो साधक भाई साहब ने मुझे सवाल पूछे। तो उन्होंने चौथे सवाल का करा मुझसे कि आप झूठ बोल रहे हैं, कोई देवी देवता है नहीं। मैंने कहा अच्छा। तो मैंने उनको ये कहा, आपने अमेरिका गए? उन, उन उनको मैंने मेरी तरफ से सवाल था, तो कहा नहीं गया। तो मैंने उनको ये पूछा, तो इसका मतलब अमेरिका नहीं है क्योंकि आपने अमेरिका देखे नहीं, तो इसका मतलब अमेरिका है नहीं जो आपके कहने के मुताबिक। तो उन्होंने कहा नहीं, मैंने इतिहास में पढ़ा हूँ, काफ़ी सारा मैप में भी देखा हूँ कि अमेरिका है। मैंने कहा अच्छी बात है। अठारह पुराण और वेद उपनिषद इन सब में देवी देवता के बारे में वर्णित है बोल के मैंने उनको भी कहा कि ये मैंने बचपन से मैं भी पढ़ा हूँ। तो आपने अमेरिका देखे नहीं फिर भी पढ़ा है, उसके बारे में जाना है, वीडियोज़ में देखे हुए। वैसे ही मैंने भी इन सारे शक्तियों के बारे में पहले तो कुछ किया नहीं था, ना ही देखा था, पहले तो उनके बारे में पढ़ा था। फिर जब मुझे विश्वास हुआ मैं आगे बढ़ता गया और उनके दर्शन भी किया। मैंने ये बात उनको कहा। और एक बात मैं आप सबको कहना चाहूँगा, ऐसा नहीं है कि जिनको हम देखते नहीं है उसका मतलब ये नहीं कि वो है ही नहीं। क्या पता किसी और ने देखा हो। आपको अगर कोई ये सवाल पूछे कि आपकी जो पिताजी है, उनके पिताजी है, उनके पिताजी को आपने देखा है क्या, तो आपकी जवाब रहेगा कि नहीं, नहीं देखा है मैंने। इसका मतलब वो है ही नहीं।
देखो, शुरुआत करने वाला भी है और शुरुआत को संभालने वाला भी है और शुरुआत को ध्वंस करने वाला भी है। इसलिए तीनों देवों का नाम कहा गया है, ब्रह्मा, विष्णु, महेश। ये सब हर कोई जानता है हिंदू सनातन धर्म में। तो इसके बारे में मैं ज़्यादा टिप्पणी नहीं देना चाहता हूँ और उन भाई साहब को मेरे सवाल का जवाब मिल गया होगा। मैं ज़्यादा बात करने में विश्वास नहीं रखता। जिसको समझना है, जिसको विश्वास करना है इन सब चीज़ों के ऊपर, वो कर सकते हैं। जिसको नहीं करना है वो इन सब चीज़ों से दूर रहे तो बेहतर होगा। नहीं तो नास्तिक होके अपने ही खुद का नुकसान करना समझदारी की बात नहीं है, मैं जितना तक जानता हूँ। क्योंकि आप किसी ओझा, तांत्रिक या साधक से उलझेंगे, जब आप उलझेंगे दो चार उल्टे पुल्टे बात भी कहेंगे उनसे, फिर उनका अगर गुस्सा चढ़ा तो वो उल्टा आपके ऊपर ना कर दे। पहली बात ये है। <laughs> दूसरी बात है, वो अगर कुछ ना भी करे तो उनके जो इष्ट शक्तियाँ है वो गुस्सा हो जाते हैं, ये बात ध्यान रखिए। और उनको रोकने वाला आपके अंदर उतना क्षमता है या नहीं, उसका फलस्वरूप आपको कभी बुखार तो कभी और <laughs> बीमारियाँ या फिर घर में कलह और भी काफ़ी सारा है। तो तांत्रिक से मत उलझिए, आप अपना रास्ता देखिए। पसंद नहीं आता तो आप उनसे दूर रहिए, ये मेरा सलाह है आप सबसे। हमारी आज की था कि apsara sadhna, सुगंध मोदिनी apsara sadhna. ये apsara sadhna मेरे एक गुरु भाई को मैंने करवाया था। जब मेरे गुरुजी नहीं रहे थे, उनके जो कुछ साधनाएं मुझे दिए थे वो मैंने अपने खाते में लिख रखा था। और मैंने ये साधना को एक गुरु भाई से मैंने कहा कि आप ये साधना कीजिए, आप इसका अनुभव हमें चाहिए। मैंने उनको ये बात कहा तो उन्होंने ये साधना की है। और उन्होंने ये साधना 3 रात्रि का है, सिर्फ किसी भी शुक्रवार से ये साधना शुरू कर सकते हैं। इसके लिए आपको सुगंध मोदिनी अप्सरा यंत्र ज़रूरत पड़ेगा, जिसको प्राण प्रतिष्ठा करना ज़रूरत है। और साथ में आपको स्फटिक का माला ज़रूरत है, माला संस्कारित होना ज़रूरी है। 3 रात्रि का साधना है, गुरु के मुख से मंत्र लेके कीजिए। इसीलिए मैं यहाँ मंत्र नहीं बता रहा हूँ, मंत्र सिर्फ उन्हीं को दूंगा जो मेरे शिष्य है और मेरे से गुरु दीक्षित दीक्षा ले चुके हैं। मैंने कहा 3 साधनाएं फ्री में दिया जाएगा, एक शिव जी का, एक महाकाली का, एक गणपति जी का। लेकिन ये नहीं कहा कि गुरु दीक्षा भी फ्री में दिया जाएगा। गुरु दीक्षा के लिए दक्षिणा रखा गया है। गुरु दक्षिणा इसीलिए रखा गया है क्योंकि उसमें जो 1008 आहुति दिया जाता है आपके नाम पे, मंत्रों को जागृत किया जाता है, चढ़ावा दिया जाता है, उसमें खर्चा आता रहता है। और हम आपको जितना समय देते हैं, रोज़ रोज़ सिखाना, किसी से बातें करना, आधा घंटा एक घंटा समझाना कि ऐसे करो बेटा, ऐसे करो, इस तरीके से हवन करो, इस तरीके से मार्जन करो, इस तरीके से तर्पण ब्राह्मण भोजन आदि कराओ, इस तरीके से मंत्र को जप करो, माला ऐसे पकड़ते हैं ऐसे, ये सब समझाना कोई छोटी बात नहीं है। घंटों घंटों किसी को समय देना, वो भी मुफ्त में, मेरे से तो नहीं होगा। आप अगर ये उम्मीद मेरे से रख रहे तो माफ़ करें, क्योंकि मैं पहले करता था, लेकिन आज मैं, आज के तौर पे मेरे पास इतना काम आता है कि समय नहीं मिल पाता है मुझे। कोई कहता है कि गुरु वशीकरण कर दो, कोई कहता है कि स्तंभन मारण उच्चाटन, पर मैं अपने हिसाब से ही काम करता हूँ। कोई कुछ बोले तो उस हिसाब से नहीं करता हूँ। और जैसे कि पहले वीडियो में बताया गया है कि आप सब सीरियल नंबर के दिया जाएगा, उस हिसाब से सबका काम किया जाएगा। तो अप्सरा के बारे में बता रहा हूँ। ये अप्सरा में ना अंग पूजन का ज़रूरत है, ना आपको किसी भी मुख्य पूजन का ज़रूरत है। ये अप्सरा में सिर्फ आपको किसी भी शुक्रवार के दिन ये साधना आप शुरू कर सकते हैं। गुलाबी कलर का वस्त्र आप धारण करें, आसन गुलाबी रंग का होना चाहिए। अगर वो आसन नहीं मिले तो आप गुलाबी रंग का एक कपड़ा आसन के ऊपर बिछा सकते हैं और एक कपड़ा गुलाबी रंग का लीजिए, बाजोट के ऊपर रख दीजिए, उसके ऊपर एक कांसे का प्लेट रख दीजिए, उसके ऊपर अप्सरा यंत्र रखिए और अप्सरा यंत्र का पंचोपचार पूजन करें, साथ में गुरु जी का पूजन करें, उसके बाद गणपति जी का पूजन करें। फिर एक गुप्त मंत्र दिया जाएगा जो इंद्रलोक का है, वो मंत्र का पूजन करें, वो मंत्र का एक माला जप करें। फिर आप अप्सरा का पंचोपचार पूजन करें और अप्सरा का जो मूल मंत्र है उसका आपका इक्कीस माला रोज जप करना है। ये साधना सिर्फ तीन दिन का है और साधना का विधि बहुत ही आसान है। ब्रह्मचर्य का पालन करना है तीन दिन तक, सात्विक भोजन धारण करना है। याद रखिएगा, एक बात मैं बार बार कहता रहता हूँ कि ब्रह्मचर्य शारीरिक और मानसिक दोनों तौर पे होना जरूरी है, सिर्फ एक तौर पे नहीं होना चाहिए। शारीरिक यानी किसी के साथ संबंध नहीं बनाना है, मानसिक यानी मन में भी किसी के बारे में बुरा ख्याल नहीं लाना है साधना के समय में। ना ही साधना के समय में कोई गलत क्रिया करना है, ना ही गलत सोचना है। झूठ, फरेबी, धोखाधड़ी, इन सब चीज़ों से दूर रहिए आप साधना के समय में। किसी साधक को सिद्धियाँ मिल जाता है तो किसी को सालों साल लग जाता है, सिद्धियाँ हासिल नहीं होता है। कारण यही है, गुरु के मार्गदर्शन, गुरु की आज्ञा और निष्ठा नहीं रहने पर साधना सिद्ध नहीं होता है। भरोसा रखिए अपनी इष्ट शक्ति के ऊपर, भरोसा रखिए आप अपने गुरु के ऊपर, भरोसा रखिए आप जिसकी साधना कर रहे हो उसके ऊपर, तभी जाके एक सिद्ध साधक आप बन सकते हैं। उसके अलावा सालों साल बीतता जाएगा, कुछ हासिल नहीं हो रहा होगा। और सबसे पहले आपसे एक सिद्ध गुरु धारण करे, अगर आपको ज़िंदगी में कुछ करना है तो, और उसी गुरु को धारण करे वो गुरु कुछ कर चुका हो और उसको कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज हो।
दो चार किताब उठा के पढ़ने से कोई भी गुरु बन जाएगा, लेकिन जब प्रैक्टिकल की बात आता है तो वही गुरु बता सकता है आपको अच्छी तरीके से, तो जो खुद जो खुद कुछ किया हो। तो खैर, बेकार की बातें करके मैं समय नहीं लेना चाहता हूँ। बाकी ये अप्सरा से आपको क्या-क्या हासिल हो सकता है, देखिए हर कोई साधक जब यूट्यूब में वीडियो आता है वो पहले ये देखते हैं कि ये अप्सरा या यक्षिणी या योगिनी या फिर भूत पिशाच पहले क्या-क्या देता है हमको। देखो कोई भी शक्ति है उसके पास शक्ति अलौकिक अपार मतलब जो शक्ति है वो कुछ भी कर सकता है। वो आप ये मत देखिए कि ये सोने का हार देगा या कंगन देगा या फलाना देगा, ये अप्सरा वो सब कुछ दे सकता है जो एक साधक का ज़रूरत होता है, चाहे वो माँ की सुख, चाहे वो बहन, चाहे वो पुत्री या पत्नी की सुख, या फिर चाहे आप सांसारिक भौतिक और जो भी जो जो सुख ज़रूरत पड़ता है साधक को, जो जो इच्छा साधक की रहता है हर वो इच्छा ये पूर्ण करता है। ये सुगंध मोदिनी अप्सरा बहुत ही आसान साधना है, सिर्फ तीन रात्रि का। सिर्फ आपको भक्तिभाव से लेके अगर देवी के रूप में करना है या माँ के रूप में करना है तो भक्तिभाव से लेके करना है, अगर बहन के रूप में करना है तो एक बहन की नज़र में देखना है, अगर पत्नी के रूप से करना है तो प्यार की नज़र से अप्सरा को बुलाइएगा। जिस साधक को ये साधना करना है वो साधक हमसे गुरु दीक्षा लेके ये साधना कर सकता है और इसका पूर्ण विधि बताया जाएगा और यंत्र वो माला प्राण प्रतिष्ठा और संस्कारित करके भेजा जाएगा। इच्छुक साधक हमसे संपर्क करें। बाकी हमारी तरफ से जो तीन साधनाएं मुफ्त में दिया दिया जाएगा बोल के बोला है, वो हमारी तरफ से पूर्णतः मुफ्त है, उसके लिए कोई भी एक रुपये का भी दक्षिणा नहीं लिया जाएगा। शिव जी का, माता काली का, तीसरा गणपति जी का। और कोई सा भी सवाल हो आप Comment बॉक्स में डाल सकते हैं, हम आप ज़रूर आपको जवाब देंगे। बस और ज़्यादा बात नहीं कहना चाहूँगा। जय अघोराड़।